नमस्कार दोस्तों, हर्शित दिवेदी एजुकेशन में आपका स्वागत है, मेरा नाम है विनीट सगर, डेली नुज अपने नुज कौन कौन सा है, चक करते हैं, सबसे पहले हैटलाइन्स, देखें, सम्मिट फोर डेमोकरसी चल रहा है, जिसको युनेटेट सेट्स अफ अम उन्हें स्क्राप करने की किसी भी तरह का प्रपोसल अभी के लिए सेंटर की तरफ से नहीं है, ये मिनिस्टर ने क्लियर किया है, फिर युनेटेट नेशन्स जनरल अजंबली ने इंटरनाशनल सोलार अलेयंस को अब्जर्व स्टार्स ग्रांड किया है, ये डिसेशन कंसर्वेशन ऑफ नेचर की तरफ से ये देखेंगे, फिर 79 परसेंट अफ बेटी बचाओ फंड स्पेंट वन मीडिया अड़केसी, देखें बेटी बचाओ बेटी पटाओ स्कीम के बार में अपने सुना होगा, तो इसकीम में अभी तक जितने फंड सारोकेट किया था, व अब चाइनीस इंट्वेंट्स में आके, निकरगवा ने तैवान के साथ जो डिप्नोमाटिक टाई से उन्हें ब्रेक किया है, बेसिकली इन्हों ने चाइना की जो वन चाइना पोलिसी है, उसको रगगरीस किया है, ठीक है, फिर फाइनली, चाइना क्लेम्स इट्स चाइना की सबसे लाज़स डेमोक्रासी है, डेमोक्राटिक प्रिंसिप्ल्स को सबसे अच्छा फोलो करना वाला एक देश चाइना है, ये चाइना का कहना है, ठीक है, तो ये जो स्टुपिड बातें चैनीज प्रेजिडन कर रहा है, उसके बार में हम डिसकस करेंगे, ठीक रेंडर मुदी अड़ समीट फो डेमोक्रासी, देखिये, समीट फो डेमोक्रासी चल रहा है, जिसे कन्वीन कर रहा है, उनेतेज शेर्ट अफ अमेरिका के प्रेजिडन के जॉ बेदन, अब ये समीट फो डेमोकरासी आप बोल सकते हो, ये उस प्रेजिड का एक जहां human rights violations होते हैं जहां free and fear elections conduct नहीं करते हैं जहां press को उतना freedom नहीं देते हैं जहां opposition की बात मानते नहीं है तो यह सारे activities आप बोल सकते हो democratic principles के खिलाफ है तो इन सारे problems को solve करना दुनिया भर की democratic principles को और strengthen करना यह objective है यह summit for democracy का clear आप देखिए इस summit for democracy के लिए जब countries को invade किया गया था तब एक problem हुआ था बस मैं आपको बोल रहा हूं देखिए USA ने क्या किया आप देखिए summit for democracy और्गेस कर रहा है United States of America अब USA ही decide करेगा ना कौन-कौन से countries इस summit for democracy अटन करेगा या नहीं USA ने क्या किया कुछ countries को avoid किया इस summit से आप इस map में देख सकते हो कौन-कौन से countries को USA ने बुलाया है इस summit for democracy में शामिल होने के लिए इसमें आप देखिए सकते हो maximum North African countries को इन्हों किया और चाइना और रिश्या जैसे major countries को भी इन्होंने अवोइट किया तो बेसिकली हुआ है दोस्तों USA के साथ जिन countries के relations थोड़ा बहुत अच्छे है उनको तो इन्होंने जरूर बुलाया तो इनके एगेंस काफी सारे countries ने अपने statements दिया है कि USA सही नहीं कर रहा है अच्छे-चे democratic countries होने के बावजूद भी USA ने हमें नहीं बुलाया यह selection criteria सही नहीं है तो इस तरह की देखिए यह बात आपको पता है इंडिया दुनिया की लाजस डेमोक्रसी है और हमारी जो डेमोक्राटिक ट्रडिशन से वह 2500 यह ओल्ड है देखिए अगर आप ancient history चेक करोगे medieval history चेक करोगे आपको यह पता चलेगा इंडियन सब कोंट्रेंड में डेमोक्राटिक ट्रडिशन समेशा फोलो होते हुआ आया है ठीक है और एक बात नरेंद्र मोदी जी ने यह बोला है कि वी मस्ट और सो जो जो अनली शेप global norms for emerging technologies देखिए आप सबको पते है आज की जो generation है वो social media का generation है या फिर cryptocurrencies का है तो इस तरह की emerging technologies का एक generation बोल सकते हो आज की जो generation है अब यह democracy है या फिर democratic principles को empower करने के लिए इन technologies का सही उपयोग करना चाहिए यह नरेद्र मोदी जी ने बोला केना का मतलब यह दोस्तों इन सब technologies जैसे जैसे उड़के आएगा इन को control करने के लिए, regulate करने के लिए global norms होनी चाहिए मतलब यह जो social media है cryptocurrencies जैसे emerging technology से यह democracy को empower करने के लिए इस्तमाल होना चाहिए ना कि इन्हें under mean करने के लिए तो इसके लिए हमें सावथान रहना होगा यह नरेद्र मोदी जी ने इस summit में बोला है ठीक है वाईसे एक important बात य presidential initiative for democratic renewal, के लिए summit for democracy और इस नहीं कराया, प्रेजिडेंट ने एक presidential initiative for democratic renewal भी अनौन्स किया है, इस initiative में USA ने 424.4 million dollars का funding अनौन्स किया है, ठीक है किसलिए to support free media, fight corruption, strengthen democratic reforms and use of technology for democracy and for defense of free and fair elections, तो बेसिकली यह सारे democratic principles आब बोल सकते हो, free media हो गया, free and fair elections हो गया, democratic reforms हो गया, anti-corruption हो गया, तो यह सारे जो principles को और strengthen करने के लिए, support करने के लिए, US President ने एक presidential initiative for democratic renewal अनौन्स किया है, जिसमें इन्होंने 424.4 million dollars का funding भी करेगा, ठीक है, और भी कुछ important बात नरेंदर मोधी जी ने भी बोला है, अब देखे, एक तो इन इन्होंने बोला है, democratic practices and systems को हमें improve करने की जरूत है, और इन्होंने की important बात ये कहा है, कि centuries of colonial rule के बाद भी, जहाँ democracy बिल्कुल नहीं follow रहा था, मतलब इतने साल British राज हुआ था हमारे देश में, इसके बाद भी हम last 74 years में हमारे democratic principles को हमेशा maintain किया है, ये भी बात नरेंदर सही नहीं किया, अगर USA का objective ये है, strengthen democracy around the world अगर आपको दुनिया भर के democracy को strengthen करना है, तो जितने भी democratic countries से चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो, उन्हें बुलाना जरूरी है, बाइट के बातचित करना जरूरी है, कैसे कैसे democratic principles को uphold करना है, ये बाइट के बातचित करके solve हो सकता है, वैसे ही initiative सही था, पर USA ने जिस हिसाब से selection लेके आया, मतलब जिस हिसाब से उन्होंने countries को invade किया, वो सही नहीं रहा, ये तो मेरा राही है, जो भी है, तो paper 3, general studies 2, international summits में, stands of India में, ये news आपको कामाएगा, अगला news है, no proposal to scrap sedition law, देखिया हमारा law minister किरन डिजजू सापन लोग सभा में ये बोला है, कि सेंडर की तरव से ऐसा कोई proposal नहीं है, section 124 alpha of the Indian Penal Code को scrap करने का, कहने का मतलब ये है, central government section 124 alpha of the Indian Penal Code को scrap नहीं करेंगे अभी कहिसाब से, अब ये section 124 alpha of the IPC होता क्या है, इसे बिले आपको ये समझना होगा, कि Indian Penal Code क्या होता है, देखिए Indian Penal Code इसके अंदर जितने भी offenses है ना, एक human being जो कर सकता है, उसके बार में list किया हुआ है, एक एक sections में, अगर आपने Indian Penal Code के अंदर लिखा हुआ, कोई offense किया, तो वो particular section के अंदर आपको RS कर सकता है, अब आपके मन के अंदर एक doubt आया होगा, अगर मैंने ऐसे कोई गलती किया, ज तो क्या मुझे RS कर सकते है, पुलीस, या फिर मेरे against case file कर सकता है, बिल्कुल नहीं कर सकते है, क्योंकि आपने जो किया हुआ offense है, वो Indian Penal Code के अंदर कोई offense ही नहीं है, तो आपको RS नहीं कर सकता है, पर इसमें एक problem है, इसको बोलते है, interpretation, मतलब Indian Penal Code के अंदर जितने भी section से उन्हें police forces जो है, interpret कर सकता है, मतलब ये बोल सकता है, आपने किया हुआ offense इस section के अंदर आ सकता है, इस तरह interpret कर सकता है, रुख जाए आपको मैं बताता हूँ आगे, देखो, section 124 of the IPC क्या कहता है, whoever by words either spoken or written or by signs or by visible representation or otherwise brings or attempts to bring into hatred or contempt, पढ़ लीजेगा, वैसे brief मैं आपको बता देता हूँ, government के against, अगर कोई words से, बातों में या लिखित में, कोई sign से, या कोई visible representation से, ऐसा कोई दिखा दिया, इससे लोग भड़क जाएंगे, या फिर violence insight हो जाएंगे, मतलब लोगों के अंदर government के against a disaffection create हो जाएगा, इस तरह की activities अगर आप करोगे, मतलब अगर लोगों को government के against भटकाने वाला काम आप करोगे, तो आपको government arrest कर सकता है, आपकी arrest जो है, basically imprisonment जो है, तीन साल तक हो सकता है, इसके उपर आपके उपर fine भी लेगेगा, यह कहता है section 124A of the IPC, अब आप एक बार video post करके यह पूरा पढ़ लीजिए, आपको इसमें से 50% clearly समझ में नहीं आएगा, जो smart बंदे उनको पूरा समझ में आएगा, मैं यह नह कुछ भी आएगा, मतलब visible representation, दूसरा आत्मी, मैं जो कहना चाहता हूँ, वो देख सकता है, वो हो सकता है, facebook post हो, आजकल की जो facebook, मतलब यह 124 alpha बना होगा, तब यह facebook, twitter, mobile phones, smart phones, इसके अबर में किसी को पता भी नहीं होगा, तब उन्होंने visible representation करके close q add किया, क्यूंकि इन्हे पता था, आने वाले time पर किसी भी तरह का technology आ सकता है, जिसे एक आत्मी, दूसरे आत्मी से communicate कर सकता है, तो आजकल की जो newspapers है, facebook है, whatsapp है, जो भी है, वो सारे visible representation का अंदर आएगा, तो इसी तरह sections को interpret कर सकता है, यह मैं बोल दा था, समझे आप, तो section 124 alpha of the IPC क्या करता है, यह आप समझ गे, आप देखे, हुआ क्या है, काफी सरे लोगों ने, basically जो opposition parties के कुछ members ने, या फिर journalists ने, human rights activists ने, यह section 124 alpha of the IPC के against कुछ petitions वाइल किया, यह Supreme Court में, उनका कहना भी साही था है, यह colonial rule है, basically यह British आज के टाइम पर यूस होता था, क्यों यूस होता था, ब्रिटी जो भी करेंगे, वो ऐसी होगा न, लोगों को भटकाने के लिए government के against, British आज के against, लोगों को भटकाने के लिए तो इनका काम था, fight करना था freedom के लिए, तो British government क्या बोलता था, यह सीधा-सीधा, आप section 124 alpha of the IPC के अंटर एक offense कर रहे हो, तो एक colonial rule में यह section 124 alpha of the IPC का, satisfaction create करने के लिए कुछ कर रहा है, कुछ articles लिख रहा है, तो government इनका सकता है section 124 alpha of the IPC के अंतर, है कि नहीं, तो इतना रूकिए, आप क्या लिखा है, Mr. Rijijiju also informed the house that question of law regarding section 124 alpha is spending, अब यह question of law मतलब क्या होता है, question of the law मतलब भाहिए दोस्तों, जो interpretation of the law है, जो मैंने आपको पह जाता हूँ, मालीजी एक journalist ने एक magazine में एक article लिखा, वो article का content थोड़ा सा government के against था, मतलब government ने कुछ corruption किया होगा, उसके बार में लिखा होगा, अब government चाहे तो इस बेंदर को arrest कर सकता है, वैसे एक journalist का काम वही है न दोस्तों, government की तरफ से अगर कोई गलतिया होता है, उसके ने लिखा है, journalist को arrest करो, पर इसमें जितने भी points लिखा है न ये सारे, इसको interpret करके वो journalist को arrest कर सकता है, ठीक है, ये है वो question of the law जो होता है, अब Mr. Rijijiju साब ने ये बोला, ये जो question of the law वाला clause है, इसके ओपर अब Supreme Court decision लेगा, क्योंगी already, ये जो section 124 alpha of the Indian Penal Code को scrap करना है, unconstitutional declare करना है, वो ही declare करना है, ये बोल के, काफी सारे petitions Supreme Court के पास अभी भी pending है, तो opposition का एक member ने Kiran Rijijiju साब से ये भी पूछा, क्या आपको Supreme Court ने ये नहीं बोला था, क्या ये जो sedition law है, ये colonial है, and it is being misused, and if the court has directed the union government to submit this response on the necessity and validity of the law, मतलब opposition member ने Kiran Rijijiju साब से ये पूछा, क Supreme Court ने आपको बोला नहीं था, कि ये section 124 alpha of the IPC जो है, ये थोड़ा सा colonial है, थोड़ा सा क्या, पूरा colonial है, and ये misuse हो रहा है, government की तरफ से, तो Kiran Rijijiju साब ने ये बोला, no such observations have been found in any judgment, मतलब Supreme Court ने हमें बोला तो है, पर Supreme Court ने ये नहीं बोला है, सिधा सिधा section 124 alpha of the IPC को turn down कर करो, ठीक है, वाइसे ये जो question of law या फिर interpretation of law के बार में अभी भी Supreme Court research कर रहा है, उसकी ruling तो बात में आएगा, तो अभी कहसाब से ऐसा कोई proposal ने है, central government की तरफ से, अभी के लिए section 124 alpha of the IPC लागू है, government चाहे तो किसी को भी RS कर सकता है, वाइसे दोस्तों, July 12, 2021 को Supreme Court ने central government क तो थोड़ा सा time दिया है, to counter affidavit in the matter of behalf of the union of India, मतलब, बोट सारे लोगों ने cases file किया था, section 124 alpha of the Indian Penal Court को, unconstitutional declare करने के लिए, तो Supreme Court सबसे पहले क्या करता है, Supreme Court central government से affidavit मांगता है, central government के लिए, कोई represent होता है Supreme Court में, जो solicitor general होता है, ठीक है, या फिर additional solicitor general होता है, यह सब appear तो उन से central government ये मांगता है, कि central government की clarification क्या है, इस issue में, क्या section 124 alpha of the IPC को turn down करना है, यह करना है, तो सबसे पहले Supreme Court का एक tradition यही रहा है, कि central से वो पूछते है, आपका clarification दो, एक affidavit दो, इसको बोलता है affidavit, ठीक है, तो central government ने Supreme Court से extension मांगा था, हमें time चाहिए, तो Supreme Court अभ मुझे माल में, फिर भी मैं आपको ये समझाना चाहरा था, इसलिए थोड़ा सा लेंकती बोल दिया मैंने, ठीक है, तो paper 3, General Studies 2, Government Policies and Interventions and Issues Erasing Out of the Implementation में, या फिर Structural and Functioning of Judiciary में, ठीक है, यह से में आपको ये news काम आएगा, आगला news है, Observer Status Granted to International Solar Alliance, सबसे पहले International Solar Alliance के ब initiative है by India and France, to mobilize efforts against climate change through the deployment of solar energy solutions, तो basically solar power से maximum energy create करना, ये International Solar Alliance का एक objective है बोल सकते हो, आपको पते है, fossil fuels जो हम आजकल यूज करते है, उसका usage हमें बंद करना होगा, क्योंगी fossil fuels अब जितना यूज करोगे, उतना greenhouse gas emissions होगा, जितना greenhouse gas emissions होगा, उतना global warming होगा, और global warming की वजए से क्या क्या extreme weather events हो सकता है, ये आपको पता ही है, तो धीरे धीरे हमें renewable energy के पीछे जाना होगा, और renewable energy का सबसे चाप्षन है solar energy, है कि नहीं, आप देखिए International Solar Alliance किस लिए है, basically दुनिया में सबसे ज्यादा, अर्थ में सबसे ज़्यादा sunshine कहा मिलते है, topic of cancer and topic of Capricorn के बीच में, इन्ह आपको पता है, आप ये Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn के बीच में जितने country से, या फिर इन दोलों लाइन्स को touch करने वाले जितने country से, वही ISA में मंगर से, अब आप ये सोच लिए होंगे, क्या इन लाइन्स के बाहर जो country से, वो ISA का member बन सकता है, क्या, ज़रूर बन सकता है, पर इनके प वो अपना-पना solar power से energy create करें, और एक grid में कनद करें, एक universal grid में, मतलब सारे countries, जितने भी continents में, जितने countries है न, वो सारे अपना individual solar power से energy create करके, थोड़ा बहुत अपने consumption के लिए यूज कर सकता है, बाकी जो है एक grid में कनद करना होगा, ताकि दुनिया में जितने भी country से, वो इस grid से electricity access कर सके, तो एक ambitious goal लगेगा, क्योंकि इसके लिए भूत पैसे का मतलब consumption हो सकता है, तो यह सारी बात है, तो यह ISA का ambitious goal है, यह जो universal grid वाला, ठीक है, आप देखिए, यह ISA वाला idea कब कंसी हुआ था, जब COP21 हुआ था, ठीक है, COP21 to the United Nations Framework Convention on Climate Change, वैसे जो COP होता है, व हुआ था, कहा हुआ था, Glasgow, Scotland में हुआ था, ठीक है, यह जो COP21 जब पैरिस में हुआ था, ना 2015 में, तब ही ISA का idea launch हुआ था, इंडिया and France, तो तब से लेके अब तक, इन्होंने as an example प्रूव किया है, how positive global climate action can be taken forward through partnerships, अभी इसी बात है, दोस्तों, आप जितना solar energy से electricity create करोगे इस तरह की जो innovation है, यह हमारी climate change को tackle करने के लिए बहुत काम आएगा, हैगी नहीं, अब, ISA provides a dedicated platform for cooperation among governments, multilateral organizations, industry and other stakeholders to help achieve a common goal, इसमें एकल governmental organization नहीं है, बाकि private stakeholders भी आ सकता है, basically जितने भी लोग solar energy से electricity create करके, एक common goal अचीव करने के लिए participate करना चाहते हैं, वो सारे ISA का members है, ठीक एक dedicated platform में, basically ISA, तो इतना clear है आपको, आप news क्या आया है दोस्तों, observer status granted to international solar alliance, United Nations का observer status मिला है, international solar alliance को, वैसे decision तो बहुत पहली ही ले चुगा था, देखे, COP26 के time पर और एक news आया था, कि United States of America ISA जोइन कर रहा है करके, यह news हमने cover भी किया था, आपको शायद याद होगा, ठी इससे पहली लिया गया था, कि ISA को United Nations का observer status देना करके, आप जाके यह दिया है, वैसे observer status मिलने से क्या फायदा दोस्तों, वैसे ज्यादा कुछ फायदा नहीं है, यह मैं आपको बता देता हूँ, क्या है, basically United Nations organizations का जितने भी activities वगर है न, उसमें वो शामील हो सकता है, participate हो सक ठीक है, वैसे observer status maximum internal governmental organization, non-governmental organization को देता है, वैसे देखिए, क्या है न, उनके जितने activities होगा, उसमें वो participate कर सकता है, उनके पास voting rates वगरा नहीं रहेगा, बस वो participate कर सकता है, अपना जो राय हो, वो बोल सकता है, ठीक है, बस प्रसंद हो सकता है, पर यह pride वाली चीज़ है, United Nations organization आपको पता है, सबसे एक बड़ा organization है, इसका observer status मिलना मतलब एक pride वाली बात होगी, और एक acknowledgement हो गया, एक recognition हो गया, यह सब आप बोल सकता हो, वैसे United Nations organization का observe मिल गया मतलब कोई top नहीं बना, यह तो clear है, क्योंगि United Nations organization का power के बार में आपको मालूम है, पूरा power तो वो 5 countries के पा organizations activities, बस वाइए, organization की जितनी भी activities है, वो participate कर सकता है, ठीक है, तो बात वाइए, दोस्तों, active का recognition है, जैसे कोई award मिलता है न, वही से आप समझ सकते हो, ठीक, observe charters मिला मतलब बहुत कुछ नहीं है, तो I hope आपको समझ में आ गया, पर पर त्री जनल स्टिश्टी इस टू, important international institutions म ये news आपको काम आएगा, अगला news है, बेटी बचावो, बेटी पढ़ाओ, 80% of funds spent on media campaigns, सबसे पहले बेटी बचावो, बेटी पढ़ाओ, scheme के बारे में, ये scheme launch किया गया था by Prime Minister Narendra Modi in January 2015, ये scheme का major objective ये था, to address sex selective abortion and declining child sex ratio, देखे दोस्तों, हमारे देश में काफी सारे states का हाल ये है, जब कोई औरत प्रेक्नन हो जाता है, तो 3-4 मेने के बाद, उनके fetus का sex identification करने के लिए, कोई private clinic लेके जाता है, और उथर fetus का sex identification होता है, अगर वो बेची निकला, तो forced abortion भी होता है, इस तरह की काफी सारे cases, पहले report होता था, आज कल ये बहुत कम हो गया, तो 2015 में, ये सारे issues को address करने के लिए, प्राइम मिनस्टर नरेंदर मोदी जी ने बेटी बचावो, बेटी पड़ावो scheme launch किया गया था, क्यूंकि 2-11 की census की साब से, हमारा child sex ratio 980 to 1000 था, मतलब हर 1000 boys के लिए कैवल 918 girls ही थे, तो ये child sex ratio को equal करने के लिए, गर्मन ने ये बेटी बचाव बेटी पड़ाव scheme launch किया गया था, वैसे पूरे देश में 405 districts में ये scheme implement किया गया था, अब news क्या आया है, देखें दोस्तों, काफी सेरे पैसे allocate हुए थे ये scheme के लिए, पर अब Parliament Committee on Empowerment of Women की report आया है, इस report में ये बोला है, 80% of funds allocated were spent on media campaigns, मतलब बेटी बचावो, बेटी of funds खर्च हुआ है, media campaigning मतलब इसमें काफी कुछ चीज़ें आता है, जैसे advertisements देना, पॉसेस लगवाना, social media में circulate करना, ठीक है, ये सारे हो गया, media अब देखें होगे न, movies में भी आजकल बेटी बचावो, बेटी बढ़ाओ scheme के लिए, तो ये सब के लिए पैसे लगता है, ये advertisement, मतलब basically general awareness फिराने के लिए, पर देखें, actually बेटी बचावो, बेटी बढ़ाओ scheme के अंदर, health and education for girls के लिए भी कुछ करना था, पर इसके अला 2016 to 2019, देखें, 2016, 17, 18, 19 की बात है, total, 446.72 crore lease हुआ था, उसमें से 78.91%, मतलब करीब 80% जो है, media advocacy के लिए ही, खर्च हुआ, ठीक है, तो अब report में ये बोल रहा है, last six years में maximum पैसे तो इस तरह खर्चा हुआ, ठीक है, lack of political leadership की वजए से, या फिर lack of implementation की वजए से हो सकता है, जो आप पैसे general awareness के लिए यूज कर सकता है, पर maximum तो health and education के लिए खर्च होना चाहिए, जो भी है, आप देखें, the total utilization अगर आप देखोगे, the committee found that, since the inception of beti-bachao beti-padao scheme, in 2014-15 till 2019-20, total budgetary allocation, 848 crore हुआ था, ठीक है, excluding the COVID-stricken financial year, COVID-stricken financial year 2020-21 को छोड के, 2014-15 से 2019-20 तक 848 crore रूपी allocate हुआ है, इस scheme के अंदर, और इसका जो consumption है, वो भी भहुत कम हुआ है, देखें, ये period में, इसमें से 622.48 crore रूपी रिलीज किया गया था, states को, पर इसमें से केवल 24.13 percent, that is 156.46 crore, spend किया है, states और unit territories ने, तो देखें, दोस्तों, इतने पैसे, इतना एक अच्छा scheme के लिए, government ने states को allocate किया है, उसमें से states भी देखें, केवल 25 percent खर्च किया है, अब बताओ अब, इंडिया का हाल ये है, policies का implementation नहीं होता है, फिर होगा किस में, कोई, जब international reports वगर आता है, मतलब policies की कमी नहीं है, schemes की कमी नहीं है, उसकी implementations में problem है, ठीक है, आप क्या बोले, अब देखें, according to the implementation gateways of the scheme on the website of Ministry of Women and Child Development, there are two key components of BBBP, this is very important, बेटी बचाव वो, बेटी बढ़ाओ, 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 स्कीम का, दो में कमपोर्नेंट्स है, ये है, अब आदू के सी अचैन मेडिया क्यांपेन, ये भी इंपोर्टन है, मतलब, advertisements के तुरो, या फिर television publicity, print मीडिया के तुरू, कम्यूनिटी एंगेजमेंट्स के तुरू, SMS, ब्रोशेर्स, यह सब के तुरू, जनरल अवेरनेस तो फहलाना पड़ेगा, लोगों को समझाना पड़ेगा ना कि यह बेटी बचाना, बेटी भढ़ाना कि इतनी ज़रूरी है, और दूसरा कंपोड़ेट यह है, मल्ती सेक्टरल इंडिर्वेशन इन सेलेक्टे जंडर किटिकल डिस्क्स, जिस डिस्क्स में यह सेक्श रेशो काफी कम है, उधर जाके मल्ती सेक्टरल इंडर्वेशन करना, लोगों तक जाके समझाना, अगर इनकी कैपैस्टी करवाने वो करना पूरा अवेन जनलेशन अक्टिविटीज करना वो करना इनकी सेक्टरल इंडेमेशन सिन हेल्थ करना तो वो करना यह सारा भी इसके अंदर इंक्रोड़ एंडेमेशन सेक्टीज करना था वैसे जब यह स्कीम लोंज हुआ था उसमें क्लीरली बताया था की 50 लाग पर यह एर्माक फॉर डिस्टिक फॉर यूटलिसेशन अडर सिक्स दिफरेंट कंपोनेंट मतलब जितने पैसे एक एक स्टेट के रिया अलोकेट करते ना उसमें एक एक डिस्टिक में 50 लाग जो है मैंटेटिरली कुछ कंपोनेंट्स के लिए उसकर ना था जैसे 60 परसेंट फंड्स जो है इंडर सेक्टरल कंसल्टेशन और कपैसी बील्डिंग के लिए उसकर ना था 50 परसेंट इनवेशन और अवेरनस जनेशन हो गया होगा देखिए 80 परसेंट फंड्स अभी क्या बोला है मीडिया केमपेशन के लिए उसको यूस करना है आप जो चीज़ें कर रहे हो अक्टिविटीज कर रहे हो उसका मोनेट्रिंग एवालेशन के लिए करना है इसके बावजुद 80 परसेंट फंड्स जो है पूरा के लिए खर्च किया अब यह तो कोई भी ऑथोरिटीज के लिए इसी वाली बात होगी क्योंकि अट्विटेशन के लिए खर्च करना मतला कोई भी एक अट्विटेशन एजनसी को पकड़ा उनको पैसे दे दिया बस खतम आप देखिए बाकी जितने कंपोनेंट्स में अग कisन लिए चल दूब करना होगा यह काम नहीं किये और पूरिया पैसे अट्विटेश्मिन के लिए कोई कगड़ा होगा उनको वी अटे तो खुल मिला के यह जो बेटी बचावो बेटी बढ़ाव स्कीम का जो एक्ट्वल अब्जेक्टिव था यह फिल होते वे नजर आ रहा है क्योंकि इतने पेसे मीडिया केमपेणी के लिए खच किया है कि नहीं तो जो भी दोस्तों कुछ और नहीं दो पर यह फिल है क्योंकि वीजा तो आज नहीं इस नहीं को नहीं है पर काफी कुछ हसने को है हसने को क्या मैं आपको आगे बताऊंगा देखें दोस्तों मैं आपको पहला ही नहीं समझायता Summit of Democracy के बार में जो US से कंड़ेट करवा रहा है अब इसमें चाइना को नहीं बुलाया था ये भी मैंने आपको बताया था अब देखिए चाइना और US के बीच में जो रिलेशन से उसके बार में आपको पता है जब US ने चाइना को नहीं बुलाया तो चाइना की तरफ से एक स्टेटमेंट आया कि US ने बहुत बड़ी गलती किया है हमें नहीं बुलाया हम तो दुनिया का सबसे लाजस्ट डेमोकरसी है और इन्होंने ये तक बोल दिया कि चाइना में वर्ल्स लाजस्ट इलक्टोरल डेमोकराटिक प्रोसस हम चालाते है और इनका क्लारिफिकेशन सुनिया आप इन्होंने बोला है हमने 2016 और 2017 में 900 मिलियन वोटेस का बेसिकली एक एलेक्शन करवाया उसमें 900 मिलियन वोटेस पार्टिसिपेट किये थे लोकल लवल में भी और नाशनल लवल में भी बेसिकली पीपल कॉंग्रेस ओफ चैना जो है उस पर एलेक्शन हो रहा था सुनने में बहुत अच्छा लग रहा ना आपको कि चैना जैसे कंट्री में इतना बड़ायक एलेक्शन हुआ जिसमें 900 मिलियन वोटेस पार्टिसिपेट किये थे पर सच बात हो यह दोस्तों बहुत अट लॉवर लवल से नाशनल लवल और लाजली रबर स्ट्यांप बोडीस दर ररली कोस्टीन पर चैना में जो इलेक्शन बोडीस है वो बेसिकली रबर स्ट्यांप बोडीस है जो कम्यूनिस पार्टीस पोलिसी के इशारे पर चलते है ठीक है तो ऊपर से और एक बात यह है मैक्सिमम इलेक्शन जो हुआ था लोकल लवल में हो या फिर नाशनल लवल में हो वो one candidate election था ठीक है बेसिकली एक ही candidate खड़ा रहेगा बस वोट करना है या फिर एक ही party का दो candidate खड़ा रहेगा तो जीतेगा तो वही party का आत्मी जीतेगा तो इस तरह के elections होता है पर बोलने के लिए क्या इतना बड़ा एक election conduct हुआ चाइना में, तो हो गया ना democratic, तो वही बोल रहा है चाइना, ठीक है, and including for the post of president, premier, जो भी है, वो सब one candidate elections होता है, कहाँ, चाइना में, ठीक है, और उपर से चाइना ने ये भी बोला, इंडिया का जो political system है, वो chaotic है, and inefficient है, पर चाइना का बहुत अच् अगला news है, decline of dragonfly population caused by wetland destruction, देखे, dragonfly मतलब क्या होता है, ये आपने देखा होगा चाहिए, ये है dragonfly, ठीक है, तो इसके population में decline हो रहा है, क्योंकि wetland destruction के वज़े से, दुनिया भर में wetland destruction बहुत fast pace में चल रहा है, जितना forest disappear हो रहा है ना हमारे दुनिया से, उससे fast pace में wetlands भी destroy हो रहा है, ठीक है, आप देखी, ये report published किया है, International Union for Conservation of Nature ने, IUCN आप बोलते हो ना, आप देखे, और एक update ही है दोस्तों, ये जो IUCN का red list of threatened species है, जिसमें काफी से रहे classification होता है, जैसे endangered, critically endangered, threatened, extinct, near to extinct, इस तरह की classification होता है, ठीक है, तो इन्होंने ये बोला है, आप उनके red list में 40,000 से ज्यादा species है, वो threatened with extinction है, मतलब, आब, मतलब, इम्मीडियेटली उन्हें conserve करने के लिए, protect करने के लिए कुछ किया नहीं जाएगा, तो वो पूरा extinct हो जाएगा, मतलब, टॉटल red list में 1,42577 species है, IUCN का red list में, उसमें से 40,084 species है, जो है, आप देखी, आप देखी in the global loss of dragonflies, today's red list update underscores the urgent need to protect the world's wetlands, अब world की जो wetlands से उन्हें प्रोटेट करने की बात किया जा रहे है, क्योंगी ये dragonfly का major habitat है, wetlands जो है, वैसे जो marshes हो गया, wetlands हो गया, जो पानी से भरा हो रहता है, ये लोग क्या समझते है, basically human beings unproductive समझते है, क्योंगी they are inhospitable to human, human कम रहते ह में, वैसे wetlands को protect करने के लिए काफी सरी international conventions बगरा है, रामसार साइट्स वगर आपने सुना होगा ना, तो रामसार convention, इंडिया में कितने रामसार साइट्स है, मुझे comment box में बताईए, 42 मत बोलिएगा, क्योंगी 42 तो काफी सालों से चल रहा था, अब ये increase हुआ है, 10 of world's non-species, देखे, wetlands में, दुनिया में, जितने species उन में से 1 by 10, हर 10 में से 1 species wetland में रहते हैं, ठीक है, तो ये बताया जा रहा है, आप देखे, dragonfly की, अगर बात किया जाए, world's dragonflies and damn selfies reveals that, 16% out of 6016 species are at risk of extension, ठीक है, dragonflies में, 6016 species, उसमें से 16% जो है, they are risk of extension, South and Southeast Asia में भी वहाल है, Central and South America में भी बता रहा है, clearing of forest की वज़े से, and residential and commercial construction जो हो रहा है, उसकी वज़े से, wetlands दो है, या फिर इनकी जो habitat हो डिकलेन हो रहा है, basically dragonflies की population, डिकलेन हो रहा है, South and Southeast Asia में क्या हो रहा है, mostly due to clearing of wetland, rainforest, ठीक है, यह palm oil cultivation के लिए, South and Southeast Asia में, wetlands हो गया, rainforest हो गया, यह सब clear किया जा रहा है, इसलिए, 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 कई सरे species का declining expected है, इसलिए, कोई doubt नहीं है, ठीक है, and pesticides use करते है, other pollutants, climate change, यह सब बज़ा है, इसकी जो population declare होने का, ठीक है, and there are greater threats to dragonflies in North America, Europe, ठीक है, North America हो, Europe हो, South East Asia हो, South Asia हो, Central America हो, South America हो, सारे जगाँ ड्रागन फ्रेस की population जो है, decline हो तो है नजर आ रहा है, right, आप देखें, ड्रागन फ्रेस जो है, highly sensitive, sensitive indicators है, of the state of freshwater ecosystem, देखें, इसको बोलते है न, ecosystem indicator, जैसे गैंगेटिक डॉल्फिन के बा एको सिस्टम, neat and clean है, क्योंगी वो polluted waters में नहीं रहेंगे, वैसे dragonfly, जिस habitat में प्रसंट होगा, वो habitat जो है, वो healthy ecosystem होगा, healthy habitat होगा, basically, ठीक है, तो यही बात है, दोस्तों, इन्हें concern करने की जरूरत है, यह बताया जा रहा है, तो यह जो, IUCN red list का, जो 40,000 crores होआ वाली जो and with extinction है, और dragonflies का भी हाल वही है, dragonflies भी धीरे-धीरे extinct हो रहा है, यह news आया है, तो paper for genocide is 3, conservation, biodiversity, environment degradation में यह particular news आपको काम आएगा, आज का final news, Nicaragua breaks diplomatic ties with Taiwan, recognizing one China, देखिए चाइना और तैवान के बीच में जी इसके बार में आपको पता है, चाइना यह बोलता है, तैवान चाइना और चाइना और तैवान के बेच में, reasonably काफी military confrontations वगरा हुआ था, काफी सरे fighter jets, warships वगरा इथर से उथर, उथर से इधर गए थे, उपर से आज कली United Seals of America भी तैवान के support में आया है, तो यह सारी news आपको पता होगा, आप क्या है दोस्तों, तैवान को as an independent country मान के, काफी सर तैवान के साथ diplomatic relations maintain करके रखा है, ठीक है, पर आब Nicaragua एक Central American country है, यह अपना formal diplomatic relations break किया है तैवान के साथ, ओविसी बात है यह Chinese influence में आके है किया होगा, क्योंकि चाइना का काम ही यह है, जितने countries तैवान के साथ relations maintain करके रखा है उसे तोड़ना, तो इसमें चाइना भी successful रह है, तो Nicaragua का President Daniel Ortega ने यह बताया है कि इन्होंने तैवान के साथ diplomatic relations break किया करके, वैसे दोस्तों अभी की हिसाब से तैवान के साथ के अवल 14 formal diplomatic allies है, 2019 में, September 2019 में भी दो कंट्रीज तैवान के साथ diplomatic relations break किया था, Solomon Islands and Kiribati, दोनों Pacific Ocean के country से, वैसे आप Nicaragua का map देखे, Central American country है, द कंट्री के साथ वो अपना border share करते है, Northern side में Honduras, Southern side में Costa Rica, ठीक है, ये, sorry, Atlantic Ocean है, और ये Western side में Pacific Ocean है, आप देखे, People's Republic of China is the only legitimate government that represents all of China and Taiwanese and inalienable part of Chinese territory, ठीक है, इस तरह की statement आया है, कहां से, Nicaragua से, तो भी उसी बात आपको पता है, Chinese influence में आखे किया होगा, आप देखे, बात ये, दोस्तो, the break with Taiwan, इसे blow to the United States, ये United States के लिए अच्छा news नहीं है, क्योंगि United States और Nicaragua की बीच में इतना अच्छा relation नहीं है, है कि नहीं, आप देखे, इसलिए, चाइना निकरागा को अपने पास लेके आया होगा, क्योंगि किसी ना किसी तरह उन्हें इफ्लूएंस करक क्योंगे, आप बीचिंग के साथ जुड़ गया है Nicaragua, आप Nicaragua और US के साथ जो रिलेशन है वो अच्छा नहीं क्योंगी, last month, US ने Nicaragua के उपर sanctions लगाये थे, आप देखे दोस्तों, US का कामी वही है, जितने governments उनकी बात नहीं सुनती है, उनके उपर वो sanctions लगाते हैं, fraud important custom scheme चला रहे करके, basically, Hortega का government में, जितने members है, उनको enrich करने के लिए, basically, उनको पैसे बना के देने के लिए, इनकी जो national security advisor, कोई illegal important custom scheme चला रहे करके, US government ने बोला है, ठीक है, तो US ने क्या क्या, निकरगवा गर्मन के उपर sanctions भी लगाया, तो अब्यूसी बात है, Nicaragua और US के relations खराब हो जाएगा, and US और China के relations already खराब है, तो अब्यूसी बात है, Nicaragua और China के relations अच्छा हो जाएगा, तो वही हुआ है इतर, ठीक है, और last month US President ने ये भी बोला था, कि Nicaragua में जो presidential election हुआ था, वो भी ठीक तरह से नहीं हुआ, वो एक ड्रामा था कर गी, तो इस तरह की problem से already US और Nicaragua के बीच में, तो आप जाएके finally news आया है, Nicaragua तैवान के साथ अपना diplomatic ties जो है, ब्रेक किया है, ठीक है, तो paper 3 general studies 2 में, international relations में ये particular news आपको काम आएगा, तो दोस्तों that's end of it, I hope आपको पूरे news समझ में आया होगा, आप मुझे comment box में बता दीजेगा, कि आप social आपको telegram channel में मिल जाएगा, जिसका link नीचे provided है, sorry दोस्तों आज थोड़ा late हो गया, कुछ unavoidable circumstances आ गया था, इसलिए कल से time पर upload करने की कोशिश करूँगा, thank you for watching, bye bye, have a nice day.